नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube channel Digi Seva में। दोस्तों, वर्तमान में हमारे जो आधार के सॉफ्टवेयर UCL और ECMP है 181-1 पे चल रहा है, लेकिन भविष्य में जैसे ही इसका नया वर्जन 182 आएगा तो इसकी सर्विसेज में, इसके सॉफ्टवेयर के इंटरफेस में काफ़ी सारे बदलाव होने वाले हैं। कुछ सर्विस इस पे ऐड की जाएंगी, कुछ सर्विसेज इससे रिमूव की जाएंगी। क्या कुछ होने वाला है नेक्स्ट अपडेट में, तो हम इस वीडियो के माध्यम से हम देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि हमारे अपकमिंग वीडियो का अपडेट आपको आसानी से मिल सके।
तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं UIDAI notification regarding ECMP version 3.3.4.2 182-1 alpha for production. यहाँ पर लिखा है this is inform ECMP 182-1 alpha has been release for production, please find below enhancement fix या चेंजेस। जो भी चेंज हुआ है इसके नीचे आपको देखने को मिलेगा। साथ ही यहाँ पर ऑपरेटर के लिए एक निर्देश है कि केवल यूनिवर्सल क्लाइंट को जो मोबाइल ओनली अपडेट है इस समय मत यूज करें, क्योंकि ये डिसेबल है। जैसे ही हम इसे इनेबल करेंगे इसका नोटिफिकेशन फ्यूचर में आपको देंगे। इसके अलावा जो इस नए वर्जन में अपडेट होगा, इस नए सॉफ्टवेयर में जो डॉक्यूमेंट्स की स्कैनिंग केवल कलर होगी, ब्लैक एंड वाइट जो डॉक्यूमेंट की स्कैनिंग वो नहीं हो पाएगी। इनरोलमेंट के बाद जो URN number या EID मिलती है इसमें भी आपको बदलाव देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको SRN number मिलेगा। ठीक वैसे ही जब आप सेल्फ पोर्टल के द्वारा डॉक्यूमेंट अपडेट करते हैं, एड्रेस अपडेट करते हैं, एक्नॉलेजमेंट जो स्लिप है उसमें भी थोड़ा चेंज होगा। और जो डॉक्यूमेंट की लिस्ट है बिलो फाइव ईयर, वहाँ पर मैरिज सर्टिफिकेट का जो लिस्ट है उस लिस्ट से मैरिज सर्टिफिकेट को हटा दिया जाएगा। 18 प्लस के जो भी इनरोलमेंट है वो कुछ स्टेशन में रिस्ट्रिक्शन दे दिया जाएगा, वो 18 प्लस का इनरोलमेंट नहीं कर पाएंगे। और कुछ सर्विस जैसे कि name, gender and DOB update and new 18 plus enrolment भी बंद किया जा सकता है। इसके अलावा मोबाइल ओनली अपडेट यानी कि यूनिवर्सल क्लाइंट इंटीग्रेशन में केवल मोबाइल नंबर अपडेट कर पाएंगे, तो ये भी कुछ मशीनों में देखने के लिए मिल सकता है। तो इस तरह से यहाँ पर नोटिफिकेशन दिया है, टेक सपोर्ट के लिए मेल आईडी और नंबर भी दिया है। तो आइए आगे हम स्क्रीन में देखेंगे कि इस न्यू वर्जन का कुछ इंटरफेस किस तरह के रहेगा। तो जैसे ही आप ओपन करेंगे कुछ इस तरह से लॉगिन होने के बाद आपको welcome, please select the operation mode to continue, यहाँ पर दो मोड दिए हैं। यूनिवर्सल क्लाइंट जहाँ पर सिंबल दिया है कि ऑनलाइन वर्क करेगा, और ECMP में जो क्रॉस है यानी कि ये ऑफलाइन वर्क करेगा। यहाँ पर आप जिस भी क्लाइंट का यूज़ करना चाहते हैं उसे आप क्लिक करेंगे।
इसके बाद हम सॉफ्टवेयर के नेक्स्ट पेज पे चले जाएंगे। कुछ इस तरह से welcome to universal client लिखा होगा। इसमें दो स्टेप होंगे। स्टेप वन में बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन होगा, स्टेप टू में ओटीपी ऑथेंटिकेशन। यानी कि फर्स्ट हमें first of all biometric authentication करना होगा। यहाँ पर जो भी ऑथेंटिकेशन टाइप होगा, फिंगर या आयरिस या फेस, उसे हम यहाँ पर उसके माध्यम से यहाँ लॉगिन करेंगे, अपना आधार डालेंगे और उसके बाद कैप्चा सॉल्व करेंगे। Then register mobile पे ओटीपी आएगा। ओटीपी डालने के बाद अगर हमारा सेशन कहीं ऑलरेडी दूसरी जगह ओपन है तो कुछ इस तरह से आपको डुप्लीकेट सेशन दिखाई देगा। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह से आपको आपका जो सॉफ्टवेयर दिखाई देगा। यहाँ पर कुछ इंटरफेस चेंज है, आप देख सकते हैं। लेफ्ट की ओर आपको न्यू एनरोलमेंट के जो बाकी सारे फीचर हैं, यानी 18 प्लस के, H O F B C या बिलो फाइव ईयर फाइव टू एटीन आपको मिल जाएंगे। अपडेट का आपको मिडिल में दिखाई दे रहा है। यहाँ पर डेमोग्राफिक और बायोमेट्रिक और right side value added service यानी डॉक्यूमेंट अपडेट, प्रिंट आधार, साथ में न्यू फीचर यानी कि PVC card print and then activate Aadhaar करने का भी ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल होगा, जिनका भी आधार डीएक्टिवेट है। डेमोग्राफिक अपडेट अगर हम करना चाहते हैं तो किस कुछ इस तरह से अगर हम क्लिक करेंगे तो सबसे पहले रेजिडेंस का आधार नंबर यहाँ पर हमें फिल करना होगा। फिल करने के बाद आप देखेंगे कि जो फील्ड यहाँ पर अपडेट करने के लिए अवेलेबल होगी, जैसे कि यहाँ पर फ़िलहाल डेमोग्राफिक में सिर्फ मोबाइल का ऑप्शन ही एक्टिव है। उसके बाद आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं एस आर एन नंबर मिल जाएगा। Then आपको फिंगर या फेस या आयरिस उसके द्वारा रेसिडेंस का बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन करना है। ऑथेंटिकेशन करने के बाद आपको प्रोसीड बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे कि यहाँ पर ये फीचर फिंगर के लिए हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, then हम प्रोसीड पे क्लिक करेंगे और जब हम प्रोसीड पे क्लिक करेंगे बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन का जो है फीचर अवेलेबल होगा। आप ऑथेंटिकेट करेंगे, कुछ इस तरह से जो डेमोग्राफिक का फॉर्म ओपन हो जाएगा। आप पूरी एंट्री यहाँ पर देख सकेंगे, लेकिन सारी लॉक होगी, केवल मोबाइल का ऑप्शन ही यहाँ पर अवेलेबल होगा। और उसके बाद भी यहाँ एंट्री करने के बाद आपको एक वेरीफाई का ऑप्शन दिखाई देगा। तो जब आप यहाँ पर मोबाइल नंबर इंटर करके वेरीफाई करेंगे तो उस मोबाइल नंबर पे जिसे रेजिडेंस को अपडेट कराना है वहाँ पर ओटीपी मिलेगा। ओटीपी डालने के बाद आप वेरीफाई करेंगे। सक्सेसफुली वेरीफाई करने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे तो एक्नॉलेजमेंट की कुछ स्लिप इस तरह से दिखाई देगी। एनरोलमेंट को कंफर्म करने के लिए then यहाँ पर ऑपरेटर को भी अपना फिंगर ऑथेंटिकेशन कराना होगा, जैसे कि आप पहले करते थे। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा प्रीव्यू का ऑप्शन और प्रिंट का ऑप्शन। यहाँ पर प्रिंट करके आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, फ्रॉम कंप्यूटर और स्कैन, यानी अगर आपके कंप्यूटर की हार्ड डिस्क पे है तो यहाँ पर आप डायरेक्टली अपलोड कर सकते हैं। देन सेकंड स्टेप में इस एनरोलमेंट स्लिप को भी अपलोड करना होगा और सबमिट करना होगा। दोनों डॉक्यूमेंट को जब आप सक्सेसफुली स्कैन करके सबमिट करते हैं तो आपको एक मैसेज मिलता है, online mobile update request accepted for UID successfully. इस तरह से यूनिवर्सल क्लाइंट का मैसेज मिलता है और हम क्लोज करके ये प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं।
तो दोस्तों, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। हमारे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना मत भूलें। हम फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।